हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Learn Civil में। आज मैं आप लोगों को AutoCAD की कुछ BASICS के बारे में बताऊंगा। तो मैं यहाँ सबसे पहले AutoCAD का मैंने जो है यहाँ पर फाइल ओपन कर लिया और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जिन लोगों ने अभी तक जो है हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि हमारी नई वीडियो आने पर आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर फाइल मैंने ओपन कर ली है AutoCAD की। मैं सबसे पहले फॉर्मेट पे जाकर आप जो है यूनिट्स जो है उसको चेंज करेंगे। यूनिट्स में जो है लेंथ टाइप यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा है, उसमें जो है architectural, decimal, engineering, fractional, scientific बहुत टाइप के हैं। तो मुझे यहाँ पर आर्किटेक्चरल लेना है, जिसको मैं लेके ओके कर दूंगा। तो यहाँ पर मैंने आर्किटेक्चरल हो चुका है। तो उसके बाद अगेन हम लोग फॉर्मेट पे जाते हैं और ड्राइंग लिमिट सेट करते हैं। ड्राइंग लिमिट्स का ऑप्शन यहाँ पे है, मैंने इसको सेलेक्ट किया। उसके बाद जो है ड्राइंग लिमिट्स आप यहाँ पर लिख के नीचे आ रहा है specify lower left corner. Lower left corner में मैं 0 0 यहाँ पर इंटर करूँगा, जो कि मैंने इंटर कर दिया। उसके बाद जो है specify upper right corner, right corner में आप जैसी रिक्वायरमेंट है आप ले सकते हैं। आप 100 into 100, 200 into 200, 300, 400 जैसी रिक्वायरमेंट है आप ले सकते हैं। तो मैं 100 फीट इंटू 100 फीट का मैं यहाँ पर एक वो दे दे रहा हूँ, जो कि मैंने इंटर कर दिया है। अब ये हमारा 100 इंटू 100 का एक पेज तैयार हो चुका है जिस पे हम काम कर सकते हैं। उसके बाद मैं Z enter करूँगा और A enter करूँगा, जूम आल। जूम आल से जो है चीज़ें छोटी बड़ी आसानी से हो जाएंगी। तो उसके बाद जो है मैं आपको अब बताऊंगा लाइन कैसे लेंगे। लाइन के लिए मैं L लेता हूँ, यहाँ पर इंटर करता हूँ। अब यहाँ पर जो है कोई भी पॉइंट कहीं पर भी ले सकते हैं आप। तो यहाँ पर L मैंने इंटर कर दिया। उसके बाद मैं 30 फीट की एक लाइन मुझे खींचनी है, तो देख सकते हैं कि आप जो है ये आराम से खींच गई। उसके बाद मुझे 40 फीट की एक लाइन हाइट की खींचनी है, ये भी मैंने खींच ली। उसके बाद 30 फीट की अगेन हम लोग खींच लेते हैं। उसके बाद अगेन हम लोग जो है नीचे आकर जो है एंड पॉइंट पे हम लोग इसको छोड़ देते हैं, जिससे हमारा ये 30 बाई 40 का एक प्लॉट तैयार हो चुका है। अब उसके बाद हम लोग ऑफसेट लेते हैं। ऑफसेट के लिए ओ इंटर करते हैं हम लोग। ओ इंटर करने के बाद 14 इंच की दीवार चारों तरफ से हम लोग बना लेते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने ऑफसेट ले लिया है और चारों ओर से 14 इंच की दीवार मैंने खींच दी है। अब उसके बाद हम लोग TR लेते हैं ट्रिम के लिए। TR double click, डबल इंटर, उसके बाद जो है ये हम लोग ट्रिम कर देते हैं ताकि जो नई लाइन हम लोग खींचें उसमें कोई प्रॉब्लम ना आए, एरर ना आए कोई भी। देखिए जैसा कि मैंने यहाँ पर चारों कॉर्नर को जो है मैंने बिल्कुल क्लीन कर दिया है। अब ये नीट एंड क्लीन एक 30 बाई 40 का प्लॉट विथ बाउंड्री तैयार हो चुका है।
30 बाई 40 का प्लॉट विथ बाउंड्री तैयार हो चुका है। अब रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसमें आप जहाँ जो चाहें टॉयलेट वायलेट, वो मैंने नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा आप लोगों को। बहुत बहुत शुक्रिया।